नमस्क्राइब दोस्तों मैं प्रदीकुमा शारकर विल्कम बैक तो मैं चैनल गार्डेन रॉप टॉफ दोस्तों मैं आज आपको दिखाऊंगा और यह जो चिकु प्लैंट है इसका चिकु का जो हर्वेस्टिंग है वह हर्वेस्टिंग भी मैं करके आपको दिखाऊंगा तो है यह आठरा इंज बला जो पॉट है इसी में ग्रोव कर रहा हूं और यह इसके साथ-साथ मतलब यह जो पुदीना है वह भी ग्रोव कर रहा हूं तो दोस्तों मैंने दो मैने पहले जो है इसको तब इसमें छोड़ा-छोड़ा चिकू सफेदा आया था तो मैं इसका केर में बताया था कि कैसे कैर करने से इसका जो चिकू जो है और भी ज्यादा इसमें ग्रोव होगा और बहुत मतलब चिकू इसमें से यह आपको मिलेगा तो दोस्तों देखिए चिकू बड़ा भी हो गया और इसमें पाकना भी शुरू कर दिया दो चार मतलब इसमें पाका भी है आज भी जो है मैं आपको देखाऊंगा कि चिको कितने बड़े-बड़े हो गए यह दिखिए यह दिखिए और इस इमिस अरे ये देखिए कितने सारे चुब जो है वह बड़ा हो बड़ा हो गया तो दौस्तों चलिए मैं एक एक करके बतल्ब इसको तोड़ता हूं यह देखिए यह तोड़ा सा इसमें से दूद निकलता है और यह एको दिन रखने के बाद ही यह पख जाता है घर पे अगर रख देंगे तो तो दोस्तों चलिए मैं एक एक करके मैं तोड़ता हूं वो रही ही पर रखता हूं दोस्तों यह देखिए यह कितना सारा चिकूप आप मैं हर्वेस्ट कर लिया आज तो इससे पहले भी दो तिन मतलब ऐसे गिर गया था पकने के बाद तो मैं इसको घर पर रखोंगा तो फिर यह पक जाएगा और इतना अच्छा टेस्ट है इसका बहुत ही मीठा है बहुत ही तो दोस्तों यह आपने देखा और इसको कैसे क्यार करेंगे इसके उपर मैंने वीडियो जो अपलोड किया करीबन दो मैना पहले तो दो मैना पहले जो यह छोड़ा छोड़ा था तब यह चिकूप इतने इतने थे इसके बाद भी मतलब जो है यह छोड़ा चोड़ा पृट्ट आपको मिलेगा चुलिए दोस्तों कि देखिए कितना अच्छा लग रहा तो अगर अच्छा लग रहा तो जोड़े इसको लाइक कीजिए शेर कीजिए और में चैनल है उसको सब्सक्राइब कीजिए शाथ में बिल आइकन को प्रेश कीजिए ताकि जैसे मैं नए वीडियो अप्लोड करूंगा आपको तुरांद मोटिफिकेशन मिलेगा आप उसको सबसे पहरे देख सकते हैं तो थैंकि दोस्तों थैंकि फॉर वाचिंग फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे एक नाय जानकरी के साथ तब तक के लिए बाई एन हैपी गार्डिनिंग थै